हेलो फ्रेंड, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिज़ाइनर ब्लाउज सिर्फ 20 मिनट में हम बनाएंगे इसका डिज़ाइनर ब्लाउज। प्रिंस कट है, खूबसूरत है और बहुत ही आसान तरीके में ये बनने वाला है। तो यहाँ पर ये साड़ी है हमारी, इस तरह की साड़ी है और उस पर हम डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनाएंगे। तो ये साड़ी का हमारा पल्लू होगा। तो इसका हम बनाएंगे बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइनर ब्लाउज़, वो भी कम समय में। वीडियो एंड तक देखें। तो चलो शुरुआत करते हैं। साइज़ है हमारी चौंतीस इंच की, थर्टी फोर साइज़। घड़ी यहाँ पर मैंने ली है ग्यारह इंच की। तो हाइट हम यहाँ पर लेंगे साढ़े चौदह इंच। फिर से एक फोल्ड बनाना है, साढ़े चौदह इंच से आगे एक इंच यानी साढ़े पंद्रह इंच। यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे साढ़े पंद्रह पर और यहाँ पर हमें एक लाइन बनानी है। इस तरह से लाइन बनाएंगे और कपड़े यहाँ पर हम इसे कट करेंगे। अब कपड़े को पलटी करेंगे। शोल्डर तीन और साढ़े छः इंच का हम यहाँ पर लेंगे। आर्म होल भी हम छः इंच का लेंगे। एक बॉक्स बनाना है, आगे आधा इंच बढ़ाकर तिरछी लाइन, फिर से दो दो इंच पर निशान, बॉक्स से आधा इंच, आधा से आगे पौने इंच का आर्म होल के निशान देंगे।
आगे।
फ्रंट गला है हमारा सात इंच का, बॉक्स बनाएंगे और राउंड शेप यहाँ पर बीच में से चार इंच, नीचे साढ़े तीन इंच, उससे आगे डेढ़ इंच निशान लगा कर लेंगे और प्रिंस कट शेप यहाँ पर हम इसे देंगे। बहुत ही आसान तरीका है, सिर्फ बीच में चार, नीचे साढ़े तीन इंच लेना है। अब क्या करना है, शोल्डर को बीच बीच कट किया और नीचे वाला कपड़ा आगे लिया एक इंच तक। तो यहाँ पर हमारा बन गया पौने चार इंच का शोल्डर। देखिए इस तरह से पौने चार इंच का शोल्डर बन गया है। यहाँ पर आर्म होल का पहला जो शेप है वो कट किया, यहाँ पर थोड़ा सा कट कर लिया, यानी पीछे का गला हमें कट करने में आसान जाएगा। इस तरह से निशान बनाएंगे। फिर से आर्म होल का जो शेप है पहला वो कट करेंगे। गला भी कट करना है, यहाँ पर बीच का भी कट कर लेना है। ये बोटनेक का गला है फ्रंट हुक वाला और बैक हुक नहीं आएगा इसका। तो यहाँ पर साढ़े तीन पर इन्हें एक निशान लगाकर बॉक्स बनाना है इस तरह का, और थोड़ा सा राउंड यहाँ पर मैंने यहाँ पर दिया गले के लिए, इस तरह से कट कर लेना है। थोड़ा सा मुझे लगा तो और भी हमें थोड़ा सा डीप कर लेना है तो थोड़ा सा हम बढ़ाएंगे इसे इस तरह से। ये बैक का होगा, ये फ्रंट का होगा। अब हमें क्या करना है, स्लीव्स देखनी है। तो स्लीव्स हमारी यहाँ पर कितनी है? तो साढ़े दस इंच की है। उसमें एक इंच मिलाकर साढ़े ग्यारह इंच हम यहाँ पर लेंगे और ढाई इंच हम कट कर लेंगे और नौ इंच यहाँ पर हम लेंगे। एक तिरछी लाइन, फिर से देखिए तिरछी और बीच में पौन इंच पर निशान लगाकर थोड़ा सा जो शेप है वो दो पर लगाएँगे। फिटिंग के लिए पाँच इंच, उससे आगे दो इंच तिरछी लाइन और यहाँ पर इसे जो पहला शेप है वो कट कर लिया, फिर से तिरछा कट कर लिया। इस तरह से हमारी स्लीव्स ये बन गई है। देखिए बहुत ही आसान है और यहाँ पर हम इसे डिज़ाइन बनाएँगे। डेढ़ इंच पर निशान लगाएँगे नीचे तक और यहाँ पर थोड़ा सा आधा इंच का राउंड देंगे। इसे कट कर लेना है। देखिए इस तरह से हमारी ये डिज़ाइन की स्लीव्स बनेगी। अब कपड़े पर कट कर लेना है। तो जो हमारा ब्लाउज़ का काट था यहाँ पर मैंने इसे रखा और यहाँ पर इसे कट कर लिया और जो खुला हुआ है वो काट हम लेंगे और फोल्ड वाला काट हम बैक में डिज़ाइन के लिए यूज़ करेंगे। इसी तरह से एक एक पैटर्न को हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी हो गई कटिंग। जैसे कटिंग बहुत ही आसान तरीके में बनती है, उसी तरह से सिलाई भी बहुत ही आसान तरीके में बनने वाली है। तो वीडियो एंड तक देखिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूले। आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूले और बेल आइकन को भी क्लिक करें। अब देखिए बैक वाला डिज़ाइन लिया है तो बीच में हम सेंटर बनाएंगे इस तरह सा। और ये जो काट हमारा निकला था तो यहाँ पर मैंने ये काट थोड़ा सा फोल्ड किया, बड़ा वाला नहीं चाहिए, थोड़ा सा कम ही अच्छा दिखता है, तो यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया। यानी थोड़ा सा कट कर लेना है और थोड़ा सा कम आता है काट तो हम यहाँ पर इसे ज्वाइन कर लेंगे। एक के ऊपर एक काट रखा और सिलाई फिर से आगे किया और एक सिलाई। अब ये बन गया हमारा पूरा काट। तो जो साइड से भी हमें इसे एक सिलाई और लगानी है क्योंकि जो काट है हमारा एक जैसा ही दिखना चाहिए। अब क्या, अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा है हमारा फोल्ड करते वक्त उसे कट कर लेना है। ये डिज़ाइन हमारी यहाँ पर आएगी इस तरह से, यानी बैक का जो हमारा गला है उसका सेंटर हमें लगाना है। अब यहाँ पर हम बॉक्स बनाएंगे ढाई ढाई इंच के, आप डेढ़ डेढ़ इंच के भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, छोटा भी अच्छा ही दिखता है। पोटली बटन यहाँ पर हम बनाने, तो यहाँ पर क्या किया, कपड़े का ही कपड़ा हमने थोड़ा सा कट कर लिया, उसका रोल किया और ढाई इंच के बॉक्स पर हमने इसे राउंड शेप में किया। फिर से धागे को हमने घुमाया और एक यहाँ पर मैंने गांठ लगाई।
तो सभी पोटली बटन हमें इसी तरह से बनाने हैं। देखिए इस तरह से बनाएंगे। फिर से देखिए थोड़ा सा कपड़े को रोल किया और जो बॉक्स है हमारा तो यहाँ पर हमने उसके अंदर रखा। गोल बनाना है, सिर्फ गोल बनाना है, घुमाना है कपड़े को और धागे से एक पैक करके लेना है। इसी तरह से सभी पोटली बटन हम यहाँ पर बनाएंगे। तो सभी पोटली बटन हमारे हो गए, थोड़े से कट कर लिया और बीच में हमने एक लाइन लगाई है और ये पोटली बटन हम उसी लाइन पर लगाएंगे, नीचे तक लगाएंगे। लाइन पर रखने हैं और नीचे तक यहाँ पर हमें इसे लगाने हैं। तो लगा लिए। अब क्या करना है, यहाँ पर इसे हमें और एक सिलाई साइड से देनी है, एक साइड से सिलाई। अब फोल्ड करके थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा वाला है तो वो यहाँ पर हमें इसे कट कर लेना है। देखिए कपड़े को कट किया। अब जो काट हमने तैयार किया था वो सिर्फ यहाँ पर इसे रखना है और सिलाई करनी है। देखिए बैक का गला कितना खूबसूरत हमारा दिखता है और बहुत ही आसान तरीके में बनता है। सिलाई लगाएंगे, फिर से साइड से भी सिलाई लगाएंगे। बीच में एक सिलाई मैंने और ली है और कपड़े को थोड़ा सा कट कर लिया। अब अस्तर को अंदर की साइड से रखेंगे और सिलाई करेंगे। यानी अस्तर और कपड़ा यहाँ पर हमें जॉइन कर लेना है। तो इसी तरह से हमें सिलाई कर लेनी है। थोड़ा कपड़ा ज़्यादा होगा अस्तर से तो यहाँ पर हमें इसे कट कर लेना है। कमर पट्टी डेढ़ इंच की यहाँ पर हम लगाएंगे। थोड़ी सी तिरछी कैंची यहाँ पर हमें लगानी है। फिर से कपड़े को आगे करना है, कमर पट्टी को यहाँ पर और एक सिलाई और अंदर की साइड से बीच में हम बड़ी वाली सिलाई देंगे। बैक का हो गया है हमारा। कमर के टक्स यहाँ पर मैंने चार चार इंच के लिए हैं। बैक की साइड हो गई हमारी। तो यहाँ पर कमर की पट्टी, तो देखिए बैक का जो पार्ट है हमारा हो गया। अब यहाँ पर हमें फिटिंग करनी है, साढ़े तेरह इंच पर निशान लगाया। तो साइड से हम थोड़ा सा कट कर लेंगे। अब स्लीव्स हमें बनानी है तो देखिए तो यहाँ पर हमें लेना है कैनवस पेपर, इसे बुकरम भी कहते हैं। जो डिज़ाइन है हमारे उसके ऊपर कैनवस पेपर हमारा आना चाहिए। इस तरह से हमने इसे कट कर लिया। अब नीचे हमने क्या किया, ब्लाउज पीस का कपड़ा, अस्तर का कपड़ा, उसके ऊपर कैनवस का कपड़ा जो पट्टी है वो रखी। और सिलाई देते समय हमें जो नीचे का पार्ट है देखिए देखता है हमारा, तो उसी हिसाब से हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। नहीं दिखा तो आप यहाँ पर पलटी करके भी सिलाई लगा सकते हो। थोड़ी सी कम ज़्यादा सिलाई होगी तो फिर से यहाँ पर हमें इसे सिलाई कर लेना है इस तरह से। अब कपड़े को कट कर लेना है थोड़ा सा, और यहाँ पर जो कैनवस पेपर है उसी को भी यहाँ पर कट कर लेना है। चेक कर लेना है। थोड़ा सा कोना हमारा नहीं आता है तो थोड़ी सी सिलाई हम यहाँ पर इसे सिलाई जो दी है उसे हमें तिरछी कैंची और लगानी है। देखिए इस तरह से तिरछी कैंची है, थोड़ी सी और ज़्यादा लगानी है। जो कोना होता है वो अच्छी तरह से पूरे कपड़े को प्लेन करना है। एक जैसे ही डिज़ाइन हमारे आनी चाहिए, थोड़ी सी कम ज़्यादा होगी तो फिर से आप यहाँ पर सिलाई कर सकते हो। प्लेन किया और उसके ऊपर यहाँ पर हमें एक सिलाई और लगानी है। देखिए कितनी खूबसूरत स्लीव्स की डिज़ाइन हमारी बन गई है। बैक की भी डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत आई और स्लीव्स की डिज़ाइन भी आप देख सकते हो कितनी खूबसूरत आई। तो यहाँ पर हम बटन भी लगा सकते हैं और यहाँ पर छोटा सा पैच भी लगा सकते हैं सेंटर पर स्लीव्स के लिए। दोनों स्लीव्स हमें इसी तरह से बनानी है। तो दोनों स्लीव्स हमारी बन गई है। बैक का हो गया, स्लीव्स हो गया। अब आगे का हमें देखना है। तो यहाँ पर हमें आ, कपड़ा और अस्तर जॉइन कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसे सिलाई कर लेंगे।
कपड़े को थोड़ा सा कट कर लिया। तो अस्तर हमें डबल लगेगा यहाँ पर, पैडेड ब्लाउज है हमारा, कप्स हमें यहाँ पर लगाने हैं। तो फिर से और एक अस्तर पर हमने फ्रंट वाली बाजू कट कर ली। अब ये चारों जो पार्ट है हमारे चारों हो गए। तो यहाँ पर जो हमारा प्रिंस कट का शेप है वो हमें यहाँ पर कट कर लेना है। देखिए इस तरह से फिर से हर जो पैटर्न है हमारा कट किया हुआ उसको हम सिलाई लगाएंगे। अब जोड़ना कैसे देखिए, डाई साइड होगी तो नीचे वाली बाजू लेनी है, आधा इंच से ज़्यादा थोड़ा सा, बीच में आधा इंच से कम और ऊपर आधा इंच से थोड़ा सा ज़्यादा। इस तरह से हम सिलाई लगाएंगे। देखिए कितना खूबसूरत हमारा शेप आ गया है। आर्म होल से हम पौने इंच इंच पर यहाँ पर थोड़ा सा कट करेंगे, फिर से नीचे का थोड़ा थोड़ा कट करके एक जैसा करेंगे। अब दाहिनी साइड हमने नीचे से ली थी, ये ऊपर से हम यहाँ पर सिलाई करनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने डबल सिलाई लगाई। ये भी हमें क्या करना है, आर्म होल से पौने इंच पर यहाँ पर थोड़ा सा राउंड शेप देना है। नीचे भी थोड़ा सा कट कर लिया। अब यहाँ पर आ, क्या करना है, जो अस्तर था वो भी हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। जो पैडेड है हमारा, तो यहाँ पर मैंने रखा, चार उंगली के निशान लगा लिए है दोनों साइड से इस तरह से, और जो सेंटर है हमारा तो उससे एक एक इंच मैंने लिया, प्रेस करके यहाँ पर सिलाई लगानी है दोनों साइड से। नीचे दबाया थोड़ी सी सिलाई, उसके ऊपर अब ये हमारा कपड़ा हमें रखकर सिलाई कर लेनी है। पैडेड हम लगाते हैं तो लगाते समय हमें ये ध्यान रखना होता है, जो अंदर वाला पैडेड हमने लगाया है वो बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए ऊपर से, तो इसे हमें एक एक्स्ट्रा अस्तर लगाना होता है कपड़े को, सिर्फ ये करना है। देखिए हमने पैडेड को लगाया और कितनी खूबसूरत दिख रहा है और लगाया ये भी नहीं दिख रहा है। तो ऐसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। सभी साइड से हम सिलाई करेंगे। सिलाई करते समय प्रेस करना है कपड़े को, नहीं तो ये थोड़ा सा हमारा कपड़ा तिरछा हो जाता है। साइड से हमें फिर से यहाँ पर थोड़ा सा कट कर लेना है। दोनों साइड हमें इसी तरह से बनानी है। दोनों साइड इसी तरह से हमने बना ली। अब नीचे हमें एक पट्टी लगानी है, जैसे हम कमर पट्टी लगाते हैं उसी तरह से। ये डबल की मैंने तीन इंच के लिए और थोड़ा सा यहाँ पर फोल्ड किया जी, अपना जो प्रिंस कट का कट है उस पर हमने थोड़ा सा आधा इंच पर फोल्ड कर लिया और यहाँ पर एक सिलाई दे दी। दोनों साइड हमें इसी तरह से बनानी है। अब यहाँ पर गला नीचे हुआ या ऊपर हुआ तो एक जैसा हमें थोड़ा सा कट कर लेना है। अब देखिए ये हमारी दाहिनी साइड की पट्टी है, इसे हमें ऊपर की साइड से लगाना है फोल्ड करके, थोड़ा सा अंदर की साइड से यहाँ पर पौने इंच पर हमने और एक सिलाई देनी है इस तरह से।
यहाँ पर हुक की पट्टी होती है हमारी और ये हुक लगाने वाली पट्टी होती है। तो यहाँ पर मैंने डबल की ली डेढ़ इंच की। अंदर की साइड से लेना है और यहाँ पर सिलाई लगाते समय थोड़ी सी तिरछी कैंची। फिर से सिलाई के ऊपर ये पट्टी हमें लेनी है और जो हमारे आई हो आए है तो यहाँ पर हम आई के निशान लगा लेंगे। इस तरह से दोनों साइड की पट्टी हमारी हो गई है। अब यहाँ पर हमें पाइपिंग बनानी है। चेक करेंगे फिर से, बराबर है। थोड़ा सा कम ज़्यादा होगा तो कट करेंगे। अब देखें पाइपिंग कैसी करनी है तो जो नीचे का पार्ट है हमारा वो यहाँ पर रखेंगे और शोल्डर को हम सिला लेंगे इस तरह से। यहाँ पर आधा इंच पर हम सिलाई लगाएँगे दोनों साइड से। अब आर्म होल की साइड से पीछे वाला जो पार्ट है वो थोड़ा सा हमारा ज़्यादा हुआ तो हम यहाँ पर इसे कट करेंगे। सेंटर में लाना है, आगे का पार्ट सेंटर में लाना है और थोड़ा सा यहाँ पर हमें इसे कट कर लेना है। आर्म होल देखेंगे, थोड़ा सा यहाँ कम ज़्यादा होगा तो यहाँ पर थोड़ा सा ही कट कर लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं कर लेना, दो इंच की अंतर से हम यहाँ पर इसे कट करेंगे। दोनों साइड हमने यहाँ पर कट कर ली। अब स्लीव्स को हमें लगाना है। देखिए नीचे का पार्ट जो है हमारा सीधा है और स्लीव्स का हमारा हमने पलटी किया हुआ है। सेंटर में हम यहाँ पर पिन लगाएँगे और यहाँ से हम सिलाई चालू करेंगे। सिलाई लगाते समय नीचे का कपड़ा और ऊपर का कपड़ा हमें दोनों एक जैसा ही पकड़ना है। देखिए स्लीव्स हमारी बन गई, दोनों स्लीव्स हमें बनाने हैं।
इसी तरह से।
अब फिटिंग करेंगे तो कमर है अट्ठाईस तो चौदह इंच लिया, यहाँ पर सात सात इंच लिया और आगे मैंने साढ़े आठ इंच लिया, यानी साढ़े आठ साढ़े आठ यानी कितना हुआ सत्रह इंच, सत्रह सत्रह चौंतीस इंच हो गया। और नीचे का चौदह, आगे का सात सात चौदह यानी अट्ठाईस कमर यहाँ पर हमारा हो गया। सीधी साइड से सिलाई लगाएँगे। आ, फिटिंग देखेंगे हाथ का तो पाँच इंच पर हम निशान लगाकर दो इंच से आगे लेंगे। बाकी का कपड़ा यहाँ पर हमें कट कर लेना है। अब सिलाई लगाई बाहर से तो फिर से अंदर की साइड हमें फिटिंग कर लेनी है। बहुत ही आसान तरीके में ये फिटिंग हमारी बनती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें। साइड से कपड़ा कट कर लिया। अब अंदर की साइड से हमें जो फिटिंग है वो देखनी है। देखिए इस तरह से हमने जो निशान लगाए वो आगे पीछे हुए तो उसका सेंटर बनाना है, नहीं हुए तो उस पर आप सिलाई कर सकते हो। यहाँ पर बीच में से छः इंच पर मैंने निशान लगाया और यहाँ पर मैंने पाँच इंच पर निशान लगाया।
मार्जिन के लिए दो या चार सिलाई हम आ, साथ में ले सकते हैं, आधा आधा इंच के कम से गैप पर। तो यहाँ पर हमारा ये पूरा ब्लाउज ऐसा बन जाता है। फिटिंग बहुत ही आसान तरीके में है, सिर्फ आपको मेजरमेंट लेना होता है।
और उसी हिसाब से आपको फिटिंग करनी होती है। तो चौंतीस साइज़ का।
एकदम परफेक्ट डिज़ाइनर ये हमारा ब्लाउज बन गया है। इसे आप बोट नेक भी कह सकते हो, फ्रंट हुक वाला। तो यहाँ पर आप ये देखिए कितना खूबसूरत ये डिज़ाइन हमारा बन गया है, स्लीव्स का भी और बैक का भी। अब यहाँ पर पाइपिंग करेंगे, पूरा फिटिंग करके लिया है तो पाइपिंग अब लास्ट में करेंगे। तो तिरछा का जो कपड़ा है हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया, जॉइन कर लिया और फिर से फोल्ड करके उसके ऊपर और एक सिलाई यहाँ पर हमने दे दी है। थोड़ा सा कट करेंगे। परफेक्ट साइज है चौंतीस, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये पाइपिंग की पट्टी हमारी हो गई है, तो लगाते समय हम दाहिनी साइड से लेंगे। अब लगाते समय क्या करना है, थोड़ा सा फोल्ड किया। अब यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाते समय जो पाइपिंग की पट्टी है वो बिल्कुल भी हमें खींचनी है, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। जो पाइपिंग की पट्टी है उसको हम सेल में रखेंगे, यानी पीछे ढकलनी है पट्टी। तो क्या होता है, जो गले का सेफ है वो बहुत ही खूबसूरत आता है। अब देखिए फिर से मैंने यहाँ पर तिरछी कैंची लगा ली और थोड़ा सा कपड़े को मैंने फिर से कट कर लिया। अब अंदर की साइड से जो पाइपिंग की पट्टी है थोड़ी सी बाहर दिखनी चाहिए, इसी हिसाब से यहाँ पर हम इसे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हो गया हमारा पूरा डिज़ाइनर ब्लाउज। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें। बहुत ही खूबसूरत दिखता है, आप कौन से भी फंक्शन पर ट्राई कर सकते हो, कौन से भी साड़ी पर आप ये सिला सकते हो। बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला हमारा ये डिज़ाइनर ब्लाउज तैयार है। तो थैंक यू सो मच मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए। वीडियो देखते रहे और ट्राई भी करते रहे। तो यहाँ पर हमारा ये रेडी है चौंतीस साइज डिज़ाइनर ब्लाउज। आप स्लीव्स पर बटन।